दूस्व, UIDI ने एक नई application launch करी है M-Ather जिसे आप अपने phone में download करके अपने आधार card को बड़े आसानी तरीके से manage कर सकते हो जिसमें आप अपने आधार card को download कर सकते हो अपने आधार card को update कर सकते हो जिसमें नाम बदल सकते हो, photo बदल सकते हो उसके साथ address बदल सकते हो, date of birth बदल सकते हो या पिर कोई भी changes करना है, उस सब दूस्व, आप अपने आधार card में कर सकते हो यहां तक कि दूस्व, M-Ather से आप PVC आधार card को भी order कर सकते हो आधार card का status चेक कर सकते हो PVC आधार card का status चेक कर सकते हो A to Z चीजे दूस्व, M-Ather card application से हो रही है इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कैसे आप M-Ather card को activate करोगे अपने phone में और उससे कैसे use करना है दूस्व, सबसे पहले आपको M-Ather को Google Play Store से डाउनलोड कर लेना है लिंक आपको मैं नीचे description में देदूंगा वहाँ सबी आप इसे round load कर सकते हो इसे open करोगे तो आपको यहाँ पे कुछ permission देना होगा जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो और उसके बाद यहाँ पे कुछ interaction दिया गया है जिसे आप slide कर सकते हो और देन आप यहाँ से इसे get started कर दीजे उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे consent देना होगा तो इसे आपको click कर देना है and यहाँ पे आप देख सकते हो अब आपको language चूज करने हैं आपकी इस language में इस application को use करना चाहते हो तो हम English में करेंगे तो continue करते हैं और यहाँ पे दोस्तों आपको अपना mobile number डालना है जो भी mobile number आपके पास system available है उभी आप यहाँ पे डाल सकते हो mobile number डालने के बाद दोस्तों आपको next करना है next करते ही दोस्तों आपके इस बाले mobile number पे एक OTP भेजा जाईगा अब यह OTP आपको यहाँ पर डाल के submit कर देना है Submit करते हैं दूस्तों यह application आपके सामने open हो जाता है आप यहाँ पर देख सकते हो इसमें काफी सारी जो services है वो आपको यहाँ पर मिल जाती है सबसे पहले दूस्तों आपको यहाँ पर अपना जो आधार काड है उसे register करना पड़ेगा तो यहाँ पर register my आधार काड के उपर click करना है अब यहाँ पर आपको एक 4 digit का अपना pin बना लेना है जो भी आप यहाँ पर बनाना चाहते हो जैसे कि हम यहाँ पर example के लिए यह वाला बना लेते हैं और उसके बाद इसे हम confirm भी कर देते हैं अब दूस्तों यहाँ पर आपको अपना आधार number डालना है और यह जो capture है इसे यहाँ पर आपको डालना है आप यहाँ पर देख सकते हो अब आप यहाँ से अपने आधार कार्ट का front and back भी देख सकते हो slide करके आप यहाँ पर जैसा की देख सकते हो यहाँ पर एक अच्छी बात यह ना guys यह जो plus का icon है इसके उपर क्लिक करके आप एक और आधार कार्ट यहाँ नहीं कि अपने family members का भी आधार कार्ट यहाँ पर add कर सकते हो उसके लिए बस आपको plus का icon पर क्लिक करना है उसके बाद यहाँ पर ok करना है अब यहाँ पर उनका आधार number enter करना है उसके बाद यह जो capture है यहाँ पे capture आ नहीं रहा है मैं यहाँ पे okay आ गया तो यहाँ पे यह जो capture है इसे fill up करना है send OTP पे click करना है उसके बाद OTP आएगा वह डालोगे तो उनका आधार कार्ड भी यहाँ पे add हो जाएगा उसके साथ दुस्तों यहाँ पे आपको काफिसरी service मिल जाती है जैसे कि आप यहाँ पे देखी सकते हो यहाँ पे आप यह चेक कर सकते हो कि आपके add कार्ड के साथ कौन सा bank link है बस आपको इसके उपर click करना है आपको अपना add number यहाँ पे automatic आ जाता है बस यह जो capture यहाँ पर fill up करना है request OTP पर click करना है उसकी बाद दुस्तों जो आधार कार्ट के साथ आपका mobile नमर लिंक है उस पर एक OTP आएगा वो OTP आपको यहाँ पर डाल के verify करना है जैसे आप verify कर दोगे यहाँ पर दुस्तों आपका पूरा का पूरा bank account आजाएगा जो आपके आधार कार्ट के साथ लिंक है आप यहाँ पर खुदी देख सकते हो साथ में दुस्तों यहाँ पर आपको काफी सारी service मिल जाती है जैसे कि यहाँ पर आप अपडेट आधार कार्ट में जा सकते हो यहाँ पर दुस्तों आप अपना नाम हो गया या फिर gender हो गया date of birth हो गया address हो गया यह सब बड़ी easy तरीके से change करा सकते हो उसके लिए बस आपको उसके उपर click करना है आधार number डालना है and यह जो capture है इसे यहाँ पर आपको fill up करना है request OTP पर click करना है उसके बाद दुस्तों आपके आधार कार्ट के साथ जो mobile number link है उसके OTP जाएगा वो OTP आपको यहाँ पर डालके verify करना है जैसे आप verify कर लेते हो अब आप से यहाँ पर पूछा जाएगा आपके update कराना चाते हो date of birth हो गया, gender हो गया, address हो गया, language हो गया, name हो गया तो यहांपे जो भी आप update कराना चाते हो जैसे कि हम address अबडेट कराना चाते है तो इसके उपर click करते हैं and next करते है next करते हैं दूस्तों आपका address यहाँ पर आजाएगा तो आपको इसे confirm करना है एंड इसे आपको यहाँ से proceed करना है जैसे आप proceed करोगे और दूसरे यहाँ से आपसे पूछा जाएगा आप क्या address change कराना चाहते हो complete आपको यहाँ पे address डाल देना है pin code के साथ आप यहाँ पे देख लिजिए उसके बाद आपको next के उपर click करना है next करने के बाद दूसरे आपका complete address यहाँ पे आ जाता है तो आपको इसे i confirm के उपर click करना है उसके बाद आपको next करना है next करने के बाद अब आपसे यहाँ पे एक document मांगा जाएगा जो भी आपका address है उस address से मिलता हुआ आपको अपना जो document है उसे upload करना है and उसके बाद next कर देना है next करने के बाद दूस्व आपका document यहाँ पर आ जाएगा and इसे आपको confirm करना है वापिस आपको next करना है जैसे आप next करते हो यहाँ पर दूस्व आपसे यह capture fill up करने को बोला जाएगा तो आपको यह capture यहाँ पर fill up क तालके verify के उपर click करते हो आपको बता दो आपको 50 रुपीज का चार्ज देना होगा एंद 3 से 4 दिनों के अंदर दोस्तों आपका जो address हो update हो जाएगा तो यहाँ पर अभी मैं verify नहीं करूँगा क्योंकि मेरा address बिल्कुल correct है उसके सासा दोस्तों यहाँ पर आपको और डेरो स फोटो या फिर biometric कुछ भी change कराना है फोटो update कराना है या फिर fingerprint अपडेट कराना है तो ऐसे में दूस्तों आप यहाँ से directly appointment book कर सकते हो एंद उसी date को आप जा सकते हो जिससे आपको line में खड़ा नहीं होना पड़ेगा direct जाके आप अपना काम करवाज सकते हो उसके बाद जैसी आप services में आते हो तो यहाँ पर आपको और भी features मिल जाता है जैसे कि download आधार card का मिल जाता है order PVC card जिसके लिए आपको 50 रुपे का charge देना पड़ेगा बस आपको इसके उपर click करना है terms को आपको accept करना है okay करने कि बाद अगर आपका mobile link नहीं है तब भी आप यह order कर सकत हो बस आपको इसके उपर click करना है आधार number यहाँ पर आपको डालना है capture fill up करना है request OTP पर click करना है and payment करना है बस इतना सा काम करोगे आपका जो यह PVC आधार card यानि की plastic का आधार card है यह order हो जाएगा काफ़ easy तरीकी से तो इसे अभी हम back कर देते हैं यहाँ से okay तो यहाँ पर और भी काफी साही चीज़े है verify आधार है verify email and mobile number दिया गया है यहाँ से आप virtual ID भी generate कर सकते हो and बहुत सारे यहाँ पर features दिये गए हैं जिसका आप use कर सकते हो उसके सास्ता दोस्ते यहाँ पर आपको enrollment center मिल जाता है जिसके उपर अगर आप click करते हो तो आपके nearby जितने भी enrollment center होंगे ओ map के जरिये यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा तो यह काफी बोल सकतो ना interesting application है जिसके अंदर दोस्तों आपको आधार काटकी A to Z service देखने को मिल जाती है वीडियो पसंद आई हो तो please वीडियो को like और share कर देना thank you guys bye bye and take care